गुड मॉर्निंग बच्चों, आपके पास अध्याय बारह आज हम स्टार्ट करेंगे घातांक और घात। ठीक है, घातांक के नियम, पहला नियम मैं बता रही हूँ, किसी सुनियत परिमेय संख्या ए के लिए आपके पास a raise to power minus m is equal to क्या होगा, one by a raise to power m. जैसे इसका उदाहरण ले लिया मैंने यहाँ पे, जैसे आगे दो रेस टू पावर माइनस चार है तो ये आ जाएगा वन बाय पावर को अगर आपने धनात्मक बनाना है तो one by two raise to power चार होगा। ठीक है, one by two raise to power चार होगा। अब आपके पास a raise power minus m का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, आपके पास ए रेस्ट पावर एम होगा। कैसे होगा, a raise to power minus m का मतलब क्या हुआ, आपके पास इस सूत्र के according one by a raise to power m होगा। ठीक है, अब इसका गुणात्मक प्रतिलोम हमने लिखना है तो इसको उल्टा कर देंगे, ए रेस्ट पावर क्या होगा, एम होगा। ठीक है, अब आपके पास ए माइनस एम का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, ए रेस्ट पावर एम। कैसे हुआ, ये ऐसे करके होगा, क्योंकि a raise to power minus m को क्या लिखेंगे हम, one by a raise to power m लिखेंगे। अब इसका गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना है तो इसको क्या कर देंगे हम, उल्टा कर देंगे। ठीक है, अगर आपसे पूछता है कि ए एम का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, गुणात्मक प्रतिलोम हाँ भी क्या होगा, अभी हो जाएगा a raise to power minus m. भाई सीधी सी बात है, ए रेस्ट पावर एम तो one by a raise power m होगा। ए रेस्ट पावर एम का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, one by a raise to power m, और इसको इस फॉर्म में लिखेंगे तो यह आ जाएगा a raise to power minus one. ये होगा ना, one by a raise to power m होगा ना। भाई क्या करना है, इसका रेसिप्रोकल लेना है, गुणात्मक प्रतिलोम। ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहते हैं इसे, तो यह आ जाएगा one by a raise to power m. ठीक है, तो ये ऊपर जाके क्या हो जाएगी, पावर क्या हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी। तो it means A M का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, a raise power minus m. यदि ए माइनस एम है तो उसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, ए रेस्ट पावर एम। अब मैंने कुछ क्वेश्चन भी लिखे हैं, जैसे दो रेस्ट पावर माइनस चार का क्या करना है, अपने गुणात्मक प्रतिलोम लिखना है, तो यहाँ लिखेंगे दो माइनस चार का गुणात्मक प्रतिलोम प्रतिलोम क्या होगा भाई, टू रेस्ट पावर माइनस चार है तो ये क्या जाएगा, टू रेस्ट पावर चार हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से और क्वेश्चन कर लोगे, ये सारे क्वेश्चन आपको खुद करने हैं। ठीक है, ये वाला आपके पास second, third, fourth and fifth. Thank you.